तो ये है आज के प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन, जैसा आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। बैलेंस शीट किसी एक विशेष, यहाँ हमारे पास चार ऑप्शन भी हैं, तो चार ऑप्शन में से कौन सा यहाँ ऑप्शन राइट बैठेगा। बैलेंस शीट किसी एक विशेष, यहाँ तिथि दे रखा है, तिथि की आर्थिक स्थिति को बताता है, या किसी एक विशेष माह की आर्थिक स्थिति को बताता है, या किसी एक विशेष छः माह की आर्थिक स्थिति को बताता है, या किसी एक विशेष वर्ष की आर्थिक स्थिति को बताता है। तो यहाँ जो राइट आंसर हमारे पास होगा वो राइट आंसर होगा ए, यानी जिस तिथि को ये बनाया जाएगा उसी तिथि की आर्थिक स्थिति को बैलेंस शीट यानी आर्थिक चिट्ठा बताता है। वैसे आर्थिक चिट्ठा सब जानते हैं वर्ष के अंत में इकतीस मार्च को बनाया जाता है। कैलेंडर वर्ष के हिसाब से अगर खाते रखे हैं तो वो एक दिसंबर को। लेकिन भारतीय कंपनी अधिनियम 2013 के अनुसार जो अब खाद बैलेंस शीट है वो इकतीस मार्च को ही बनाने का प्रावधान उसमें दिया गया है। तो इसका जो राइट आंसर हमारे पास है वो है विशेष, ये हमारे पास में तिथि, किसी एक विशेष तिथि। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन है, मार्ग में माल की क्षति एक ऊपरी व्यय है, विक्रय, कारखाना, कार्यालय या वितरण। तो यहाँ इसका जो राइट आंसर हमारे पास में है वो राइट आंसर है वितरण, यानी डी। अगला क्वेश्चन है, ऋण पत्रों पर दिए गए ब्याज में से काटे गए आयकर को दिखाते हैं। तो इस आयकर को कहाँ दिखाएंगे? चिट्ठे में संपत्ति की ओर, चिट्ठे में दायित्व की ओर, लाभ हानि खाते के क्रेडिट में या लाभ हानि खाते के डेबिट में। तो क्वेश्चन को एक बार देख लें। ऋण पत्रों पर दिए गए ब्याज में से काटे गए आयकर को, जो आयकर काट करके दिया गया है तो वो हमारा एक दायित्व हो जाता है, वो अभी हमने नहीं दिया है, हमने ऋण पत्रधारियों से वो काट लिया है जब उनको ब्याज दिया है तो, तो इसका राइट आंसर हमारा बी होगा, ये हमारा दायित्व बन जाता है। बैंक अधिविकर्ष को वर्गीकृत करना चाहिए। बैंक अधिविकर्ष, बैंक अधिविकर्ष के बारे में पहले हमें मालूम होना चाहिए।
कि बैंक में जमा धनराशि से अधिक धनराशि निकालने की अनुमति मिलती है उसे बैंक अधिविकर्ष कहते हैं और ये व्यापारियों को चालू खाते पर मिलती है। तो जब ले लिया है बैंक अधिविकर्ष तो फिर ये बन जाता है दायित्व, और वो भी दायित्व बनेगा ये चालू दायित्व। राइट आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन है, वर्ष के मध्य में दिए गए लाभांश को प्रदर्शित करेंगे। यहाँ पर देखना है जो लिखा है स्पष्ट, वर्ष के मध्य में, वर्ष के मध्य में दिए गए लाभांश को जो प्रदर्शित किया जाएगा वो लाभ हानि खाते में या लाभ हानि समायोजन खाते में, चिट्ठे के चिट्ठे में संपत्ति पक्ष में, चिट्ठे में दायित्व पक्ष में। वर्ष के अंत में या लाभांश की बात चल रही है वर्ष के मध्य में, तो यहाँ जो राइट आंसर होगा लाभ हानि समायोजन खाता राइट होगा। अंत में होता तो लाभ हानि खाते में। निम्न में से कौन सी स्थायी संपत्ति है? स्थायी संपत्ति है बैंक शेष स्थायी संपत्ति नहीं है, निर्मित माल का स्टॉक संपत्ति स्थायी नहीं है, ख्याति स्थायी संपत्ति है। तो राइट आंसर जो होगा वो ख्याति होगा, और छोटे औजार ये भी स्थायी संपत्ति नहीं है। बैंक में भुनाया गया बिल है, बैंक में जो बिल भुना लिया गया वो इसका जो राइट आंसर है वो है संभाव्य दायित्व दे रखा है, चालू दायित्व रखा दिया हुआ है, चालू संपत्ति दिया है, इनमें से कोई नहीं। तो जो बिल भुना लिया गया है ये संभाव्य दायित्व होगा, राइट आंसर ए होगा, संभाव्य दायित्व। आर्थिक चिट्ठे में संपत्तियों को दिखाया जाता है स्थायित्व के आधार पर, बाजार मूल्य पर, पुस्तक मूल्य पर, तरलता के आधार पर। तो यहाँ जो राइट आंसर है वो होगा स्थायित्व के आधार पर। पहले पेटेंट, ख्याति, ट्रेडमार्क, इन चीज़ों को लिया जाता है, उसके बाद स्थायी संपत्तियाँ ली जाती हैं, चल संपत्तियाँ, इस तरह से। आयकर के अग्रिम भुगतान को दिखाना चाहिए। आयकर जो अग्रिम भुगतान उसका कर दिया उसको कहाँ दिखाएंगे? लाभ हानि खाते के डेबिट पक्ष में, चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में, चिट्ठे के दायित्व पक्ष में, लाभ हानि खाते के क्रेडिट पक्ष में। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो अग्रिम में कर दिया गया है वो चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में दिखलाया जाएगा, यानी बी इसका राइट आंसर होगा।
अवलंबित दायित्व एक दायित्व है। अवलंबित दायित्व का पहले हम यहाँ पर अर्थ अगर समझ लें तो बड़े आसानी से इसका ऑप्शन को हम चुन सकते हैं। संभाव्य दायित्व को अवलंबित दायित्व कहा जाता है। ऑप्शन है जो वर्तमान में नहीं है परंतु भविष्य में हो जाएगा। जल्दबाजी करने में आंसर गलत हो जाएगा, ये राइट आंसर सही लग रहा है उसके टिक करने पर गलत हो जाएगा, सही नहीं है ये। जो किसी अन्य व्यक्ति द्वारा चुकाया जाए। तीसरा है जिसका होना या ना होना भविष्य की किसी घटना पर निर्भर है। इसका जो राइट आंसर होगा वो सी है। डी दे रखा है जो गत वर्षों में ना चुकाया गया हो, तो इसका राइट आंसर सी है। यहाँ पर हो जाएगा, ये तो एक स्थायी बात बता रहा है कि हो जाएगा ऐसा, लेकिन ये होता है ये कि भविष्य की घटना पर निर्भर है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो इसका सी आंसर राइट है। तुलनात्मक आर्थिक चिट्ठे में दस हज़ार रुपये का प्रारंभिक व्यय घटकर पाँच सौ रुपये हो गया, इसे माना जाएगा। तुलनात्मक जो तुलनात्मक आर्थिक चिट्ठा है, फाइनल आर्थिक चिट्ठा अभी नहीं है ये। जो दस हज़ार रुपये प्रारंभिक व्यय था वो घटकर पाँच सौ हो गया है, ऐसा माना जाएगा। प्रारंभिक व्यय का विक्रय, चालू संपत्ति, परिचालन से लाभ में समायोजन, उपर्युक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर जो होगा वो होगा सी, परिचालन से लाभ में समायोजन। अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें और जुड़े रहें वीडियो के साथ में, चैनल के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब भी करें जिससे आने वाली सारी वीडियो मिल जाएं, क्योंकि समय अब ज़्यादा नहीं बचा है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अग्रिम प्राप्त आय होती है। अग्रिम प्राप्त आय, आय की एक मद, एक दायित्व, एक संपत्ति, इनमें से कोई नहीं। अग्रिम प्राप्त आय जो हमें प्राप्त हो गई है एडवांस में, अभी हमने कार्य नहीं किया है, यानी अनार्जित अनार्जित आय हो गई है, तो ये हमारा एक दायित्व हो गया है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। यानी जो आय प्राप्त कर ली है हमने, उसके बदले हम जो भी काम करके देते थे वो हमारा दायित्व बन गया है। क्षतिपूरक अशुद्धियाँ मिलान को प्रभावित करती हैं, काय के, तलपट के, आर्थिक चिट्ठे के, या लाभ हानि खाते के, या इनमें से कोई नहीं। तो आर्थिक चिट्ठे में नहीं मिलान होता, लाभ हानि खाते में नहीं मिलान होता है। राइट आंसर जो होगा वो ए होगा, क्षतिपूरक अशुद्धियाँ तलपट के मिलान को प्रभावित करती हैं।
सॉरी, इसका आंसर गलत है। यहाँ पर एक बार इसको क्वेश्चन को देखें। क्षतिपूरक अशुद्धियाँ मिलान को प्रभावित करती हैं, हाँ अगर होता नहीं करती हैं तब इसका राइट आंसर ए होता, लेकिन यहाँ पूछा है प्रभावित करती हैं, तो इनमें से आंसर डी होगा। इनमें से ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो मिलान को प्रभावित करती हो। इसको ध्यान से देख लेना कि मुझसे भी ये गलत अभी मैंने कर ही दिया था। नेगेटिव आंसर होता तो तलपट हम देते क्वेश्चन के लिए, सॉरी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विनियोगों की वसूली नकदीकरण के पश्चात सिंकिंग फंड विनियोजन खाते का शेष हस्तांतरित किया जाता है। तो ये यहाँ कंफ्यूजन में गलती हो जाती है। सिंकिंग फंड क्वेश्चन में आया है और यहाँ ऑप्शन में भी दे रखा है, इसी को राइट कर देते हैं और ये गलत हो जाता है। राइट आंसर इसका होगा ए, लाभ हानि खाता में। निम्न में से किस जोड़े का मूल सही नहीं है? परिवर्तनशील तो ये ऋण पत्र होते हैं, सहभागी पूर्वाधिकार होते हैं, सुरक्षित बंधक पत्र होते हैं, ऋण पत्र ही होते हैं ये। अधिकार अंश नए अंशधारियों को निर्गमित नहीं, अधिकार अंश नए अंशधारियों को नहीं, पुराने अंशधारियों को ही निर्गमित किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो आंसर था ये नेगेटिव क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है सही नहीं है। तो यहाँ पर तीनों जो आंसर हैं शुरू के वो सही हैं, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, जो गलत है वो ये गलत है। और यहाँ नेगेटिव ही पूछा है तो इसका जो आंसर होगा सही वो यही होगा, यानी डी, इसका डी राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन अमूर्त संपत्ति है? अमूर्त संपत्ति अभी पीछे क्वेश्चन में बताया था। फर्नीचर, पेटेंट, विनियोग, लूज टूल्स। तो अमूर्त संपत्ति जो होती है बी यानी पेटेंट, जो दिखाई नहीं देती है वो अमूर्त संपत्ति होती है। बाकी फर्नीचर है, विनियोग है, लूज टूल्स है, ये हमारे पास में संपत्ति है, स्थायी संपत्ति है ये। किसी ऋण के डूबत हो जाने की दशा में राशि क्रेडिट की जानी चाहिए। डूबत, यहाँ भी अक्सर गलती कर देते हैं लोग, डूबत शब्द देख लेते हैं और यहाँ भी डूबत देख लिया और इसी को राइट कर देते हैं, जो कि गलत हो जाता है, जबकि इसका राइट आंसर होगा देनदार खाते में।
भारत में चिट्ठे के लेखा परीक्षण का तात्पर्य निम्न का लेखा परीक्षण है। चिट्ठे तथा लाभ हानि खाते की मदें या लेखे का परीक्षण जो बन जाते हैं खाते, उनके परीक्षण में चिट्ठे तथा लाभ हानि खाते की मदें, चिट्ठे की मदें, चिट्ठे की संपत्ति संबंधी मदें, चिट्ठे के दायित्व संबंधी मदें। यहाँ समधर जो हो गया है, संबंधी शब्द है, ये टाइपिंग मिस्टेक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो राइट आंसर होगा ए, चिट्ठे तथा लाभ हानि खाते की मदें। निम्न व्यय समूहों में से कौन व्यवसाय के प्रत्यक्ष व्यय हैं? वेतन, मजदूरी एवं दुकान किराया। इनमें से जो वेतन है वो लाभ हानि खाते में आता है, लेकिन यहाँ पूछा है प्रत्यक्ष व्यय। प्रत्यक्ष व्यय के पहले हमें अर्थ मालूम होना चाहिए। ऐसे व्यय जो माल को, कच्चे माल को खरीदने से संबंधी जितने भी खर्च होते हैं वे सब प्रत्यक्ष व्यय कहलाते हैं, डायरेक्ट एक्सपेंसेस कहलाते हैं। इसके अलावा कच्चे माल को बिक्री योग्य बनाने हेतु या उसके निर्माण में जितने भी जो भी खर्चे आते हैं वो सब प्रत्यक्ष व्यय कहलाते हैं। तो पहला ऑप्शन वेतन, मजदूरी एवं दुकान किराया ये नहीं है, क्योंकि यहाँ पर वेतन आ गया जो कि प्रत्यक्ष व्यय नहीं है। लेखन सामग्री, डाक एवं टेलीफोन ये वितरण संबंधी हो गए, ये भी प्रत्यक्ष नहीं है। मजदूरी, आगत वाहन व्यय एवं स्थानीय कर, ये इसका राइट आंसर होगा सी। ये तीनों ही प्रत्यक्ष कर हैं। विज्ञापन, वैधानिक शुल्क एवं अंकेक्षण ये भी प्रत्यक्ष व्यय नहीं है। अगला क्वेश्चन है, बीमा प्रीमियम का अग्रिम भुगतान आर्थिक चिट्ठे एवं बीमा प्रीमियम खाते में क्रमशः निम्न प्रकार से दर्शाया जाएगा। इसमें दो चीज़ों में पूछा है, बीमा प्रीमियम की बात है, इसका अग्रिम भुगतान है तो आर्थिक चिट्ठे में और बीमा प्रीमियम खाते में क्रमशः किस प्रकार दर्शाया जाएगा? एक दायित्व एवं डेबिट शेष के रूप में, बी है एक संपत्ति एवं डेबिट शेष के रूप में, सी है एक संपत्ति एवं क्रेडिट शेष के रूप में, एक दायित्व एवं क्रेडिट शेष के रूप में। तो राइट आंसर इसका होगा बीमा प्रीमियम का अग्रिम भुगतान आर्थिक चिट्ठे में अग्रिम भुगतान है एडवांस, तो इस बी इसका राइट आंसर होना चाहिए। हाँ बी होना चाहिए, देखते हैं, हाँ बी राइट आंसर है, ठीक है।
प्रस्तावित लाभांश कंपनी की, कंपनी के स्थिति विवरण में दिखाया जाता है। यहाँ स्थिति जो है टाइपिंग मिस्टेक है, स्थिति विवरण प्रस्तावित लाभांश है। आयोजन शीर्षक में, चालू दायित्व शीर्षक में, संचय एवं अतिरेक शीर्षक में, दीर्घकालीन दायित्व शीर्षक में। तो इसका भी राइट आंसर जो होगा प्रस्तावित लाभांश है, आयोजन शीर्षक में। लेकिन इसको चालू दायित्व शीर्षक में भी दिखाया जाता, लेकिन मध्य में अगर ये होता तब। तो इस तरह से हमारे पास ये 20 क्वेश्चनों का सेट कंप्लीट हुआ।